Press the bell icon on the YouTube app and never miss an.
अगर आप लोगों क- के ख्याल से क्या उसके बाद बॉर्डर खोल देंगे कश्मीरी इस साइड के कश्मीरियों को कहेंगे उधर आ जाओ, क्या होगा?
अच्छा, अभी आपके शो पे साजिद तारड़ साहब आए थे, उन्होंने एक बड़ी अच्छी बात कही थी, उन्होंने बड़ी अच्छी बात कही, मैं सुन रहा था, पूरा इंटरव्यू देखा मैंने।
हुँ।
उन्होंने कहा कि जब आपकी साइड वाले लोग जब देखेंगे कि वहां पे जी फाइव जी चल रहा है, वहां पे सड़कें बड़ी अच्छी हैं, वहां पे तो लोग बड़े खुशहाल हो रहे हैं, उनकी आमदनी बढ़ रही है, तो वो क्या सोचेंगे?
हुँ।
ये बात कही थी ना उन्होंने।
हुँ, बिल्कुल।
आप इसको देखिए, देखिए जंग सिर्फ हथियार के दम पर, बंदूकों के दम पर नहीं जीती जाती, जंग जीती जाती है आपके जहन में बैठकर।
हुँ। हुँ। हाँ।
और जब आप जहन में बैठ जाओगे ना, तो वो जीत बड़ी आसान हो जाती है। और वो जहन में बैठने का काम भी चल रहा है भाई, लोगों को, वहां के लोगों के जहन में ये बात बैठ रही है ना कि यार उस साइड वाले बड़े खुशहाल हो रहे हैं, उस साइड वाले जी तीस रुपए किलो आटा खा रहे हैं।
हुँ। हुँ।
और ये काम धीरे-धीरे और बढ़ेगा, ये चीज और बढ़ेगी, क्योंकि जैसे-जैसे डेवलपमेंट होगी कश्मीर चमकने लगेगा।
बिल्कुल। हुँ।
और जब वो चमक, उसकी रोशनी बॉर्डर पार जाएगी तो वो रोशनी चुभेगी, चुभेगी तो वो सवाल पूछेंगे, सवाल पूछेंगे तो वो पाकिस्तान पर प्रेशर बढ़ेगा।
हुँ। हुँ। आपके ख्याल से अभी प्रेशर कम है।
और पाकिस्तान के पास ऐसा कुछ है नहीं।
<laughs> आपके ख्याल से अभी और बढ़ने वाला है।
अभी ये और बढ़ने वाला है, अभी और बढ़ने वाला है।
लेकिन लेकिन अ, लेकिन फिर भी अ, ख़ैर ये ज़्यादा बेहतर है कि बजाय जैसे मैंने पहले कहा कि गोली बारूद के बजाय इस तरह से अगर जंग लड़ी जाए तो बेहतर है ताकि पाकिस्तान की तरफ से भी कुछ ना कुछ डेवलपमेंट जो है हमारी साइड के कश्मीर पे भी हम करें। अ, बहुत बार अ, ब-
डेवलपमेंट कर तो डेवलपमेंट आप लोगों ने की तो है। वहां पे जो बिजली आप लोग बनाते हैं वो शायद उसकी पर यूनिट कॉस्ट पड़ती है अ, अ, बनाने की सात से आठ रुपए, और फिर उन्हीं लोगों को वापस बत्तीस रुपए यूनिट बेच देते हैं आप लोग।
हुँ। अब ये चीज़ जो है ये तो ज़ाहिर है कि एक है प्रॉब्लम पाकिस्तान में, स- ना सिर्फ़ कश्मीर बल्कि पूरे पाकिस्तान में। लेकिन एक चीज़ ज़रूर है कि जब ख़ास तौर पे जर्नलिस्ट की बात कर रही हूँ, जो हमारे दोस्त हिंदुस्तान में होते हैं, जैसे आप हैं और दूसरे और पाकिस्तान में, तो कभी-कभी वाक़ई में मेरा बड़ा दिल करता है कि सब लोग हम एक जगह बैठे हों और हम डिस्कस करें इन चीज़ों को और समझने की कोशिश करें कि कहाँ पे गलती है और कहाँ पे जाके इसको ठीक किया जा सकता है। ऐसी ही एक बात मेरे ज़हन में कई बार आती है और अ, मुझे नहीं पता अगर मैं वो बात यहाँ कहूँगी तो लोग कहेंगे कि अच्छा ये आईएसआई की एजेंट है जब भी ऐसे बोल रही है। लेकिन अ, फिर भी मैं पूछूँगी अ, आलोक आपसे कि अ, बहुत बार जो है पाकिस्तान में कहा जाता है कि पाकिस्तान को तोड़ा नहीं जा सकता। अब ये और बात है कि लोग कहते हैं वो तो 71 में टूट चुका है पाकिस्तान। इसी तरह से अ, जो है अ, आपके यहाँ के जो मिनिस्टर हैं अ, एक सॉरी उनका नाम भूल गई, अमित अ, अमीश अ, नहीं एक मिनट हम्म, वो आपके जो होम मिनिस्टर हैं।
Amit Shah.
Amit Shah सॉरी Amit Shah साहब जो हैं अ, उन्होंने कहा कि जी 1 इंच ज़मीन जो है वो भी उन्होंने चाइना को जो तड़ी लगा रहे थे ना, चाइना को धमका रहे थे, उन्होंने कहा 1 इंच ज़मीन जो है वो नहीं ली जा सकती। तो 1 इंच ज़मीन क्या, वो तो पूरा का पूरा पाकिस्तान बन गया आप में से निकल कर। तो ये हमारे जो पॉलिटिशियंस होते हैं, हमारे मतलब मैं पाकिस्तान के भी कह रही हूँ, ये प पिछली बातें भूल जाते हैं या इनको आदत नहीं है या ये सबक नहीं सीखते कि इस किस्म की बढ़ के क्यों लगाते हैं, इस किस्म की बातें क्यों करते हैं आपके ख़्याल से?
नहीं देखिए आरज़ू जी, ये बात बड़ी बेसिक है और ये समझने की इसको ज़रूरत है ज़रा डिटेल में।
हुँ।
ज़मीन लेना यानी कि कब्जा करना और पाकिस्तान का बन जाना, ये दोनों दो अलग अलग चीज़ें हैं। बंटवारा होना और छीन कर कोई चीज़ ले लेना, दैट इज़ डिफरेंट.
ठीक।
इन दोनों के बीच में फ़र्क है।
हुँ।
तो पाकिस्तान छीन कर नहीं बना है, पाकिस्तान और हिंदुस्तान बंटवारा हुआ तो पाकिस्तान बना, एक अलग ज़मीन का टुकड़ा गया तो पाकिस्तान बना।
हुँ।
पाकिस्तान ने India पर हमला करके कब्जा नहीं कर लिया उस ज़मीन पर, ऐसा ही है ना?
ठीक। हुँ।
तो जो चीन कर रहा है, जो उसकी सलामी स्लाइसिंग पॉलिसी जिसे हम कहते हैं चीन की, कि भी थोड़ा आधा किलोमीटर घुस गए, 200 मीटर घुस गए, दैट इज़ कब्जा। तो उसके लिए उन्होंने कहा Amit Shah जी ने कि एक इंच ले नहीं सकता कोई ऐसे। तो ये उस बयान को ऐसे न जोड़ा जाए कि पाकिस्तान निकल गया, पाकिस्तान बन गया।
नहीं। नहीं देखिए, बात तो वही है ना, कान आप इधर से पकड़े या इधर से पकड़े, वो जैसे हमारे यहाँ बोलते हैं। लेकिन ये कि अ, व पाकिस्तान भी बना ही ना, वो उस वक़्त भी जैसे हम कहते हैं जी पाकिस्तान को तोड़ा नहीं जा सकता, तो हसन निसार साहब और कई दूसरे हमारे जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं वो कहते हैं यार 71 में क्या हुआ था। लेकिन इसी तरह से ज़मीन पे कब्ज़ा नहीं चले कब्ज़ा ना सही लेकिन फिर भी एक एक ज़मीन थी, एक हिस्सा था आप आपकी कंट्री का, वो अलग हो गया। अब इसी तरह से अगर आप चाइना को भी ये यही बताएँगे तो फिर ऐसे तो नहीं चलेगा या अगर खालिस्तान की आपके यहाँ बार-बार एक बात होती है, तो अ, जब पाकिस्तान बना था कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स तो बताई जाती थी। अभी और बात है कि कुछ पॉलिटिकल रीज़न्स भी रहे होंगे यकीनन, लेकिन कुछ ना कुछ रीज़न्स बताए जा रहे थे जिसकी वजह से जो है मुस्लिम्स इस साइड पर आ गए। तो अ, ऐसे ही आपको नहीं लगता कि खालिस्तान के लिए भी जो बार-बार बात होती है तो आप लोग या मेरा मतलब है आपकी गवर्नमेंट से कि अ, या पॉलिटिशियन से कि एस्टेब्लिशमेंट वो उस बात को क्यों चेक नहीं करते कि आखिर वहाँ पे जो सिख कम्युनिटी है उनके साथ प्रॉब्लम क्या है, वो क्यों बार-बार ये मुतालबा करते हैं या इस तरह के प्रोटेस्ट करते हैं, चाहे वो आगे हज़ार साल ऐसा ना बना पाएँ खालिस्तान, लेकिन प्रॉब्लम क्या है जो बार-बार ये इश्यू सामने आता है?
नहीं तो ये प्रोटेस्ट कहाँ हो रहे हैं? ये प्रोटेस्ट कनाडा में हो रहे हैं, ये प्रोटेस्ट यूएस में हो रहे हैं, ये प्रोटेस्ट यूके में हो रहे हैं या पंजाब में हो रहे हैं?
हुँ। हुँ। पंजाब में भी तो है ना, पंजाब में वो जी।
पंजाब में तो नहीं हो रहे। नहीं, एक वो भी प्लांट किया गया ना अमृतपाल सिंह को, वो तो प्लांटेड है ना यहाँ पे। आपने कभी देखा है कि पंजाब के सिख उठ खड़े हुए कि जी हमें खालिस्तान चाहिए? आपने कभी कोई ऐसी रैली देखी, खालिस्तान समर्थन रैली देखी आपने पंजाब में?
हुँ।
ये सारी रैलियाँ बाहर होती हैं, सारी देश के बाहर हैं।
नहीं। हुँ। सही।
आप जब मैं बा, अगर बात करूं आपकी साइड में तो सिंधु देश से लेकर और बलूचिस्तान से लेकर अंदर भी प्रोटेस्ट होते हैं आजादी के लिए और बाहर भी प्रोटेस्ट होते हैं।
हुँ। हुँ।
तो खालिस्तान और बाकी में यही फर्क है, खालिस्तान सिर्फ बाहर तक सीमित है। यहां पर एक दो लोग हैं इक्का दुक्का, लेकिन यहां का सिख कभी नहीं निकला सड़कों पर कि हमें खालिस्तान चाहिए। और उन्होंने बहुत अच्छा जवाब दिया है यहाँ पे, उन्होंने बाकायदा रैलियां निकाली प्रो में उनके खिलाफ कि जी खालिस्तानियों ये सब बकवास बंद करो। तो ये फर्क है। और मुझे नहीं लगता कि आप किसी भी इंडियन सिख से बात करेंगी तो आपको ये बात समझ में आ जाएगी कि चल क्या रहा है यहाँ।
दोस्तों, आशा करता हूँ कि वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी और आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। आपके इस वीडियो के बारे में क्या विचार हैं, हमें अपने विचार कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। हम ऐसे आपके लिए नई वीडियोस लाते रहेंगे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए अगली वीडियो पर फिर मिलेंगे, तब तक आप अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.